Hello everyone, welcome to EnggSBTE BIHAR. आज के इस वीडियो में डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स के एमसीक्यू क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। ये एग्जाम 12 अप्रैल 2023 को कंडक्ट करवाया गया है state board of technical education Bihar के द्वारा। ये diploma in electronics engineering third semester का क्वेश्चन पेपर क्वेश्चन है डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स का। चलिए क्वेश्चन की ओर चलते हैं। पहला क्वेश्चन है decimal equivalent of hexadecimal number F F H, H means hexadecimal. F F का करा डेसिमल इक्विवेलेंट कितना होगा, तो क्या हो जाएगा सिक्सटीन इंटू, क्या हो जाएगा फिफ्टीन इंटू सिक्सटीन पे पावर वन, एफ मतलब पंद्रह होता है तो पंद्रह गुने सोलह पावर जीरो वन वन पोजीशन हो गया, प्लस फिर एफ है तो एफ को लिखेंगे पंद्रह गुने सोलह पे पावर जीरो, कितना जाएगा तो सोलह को पंद्रह से कीजिए तो दो सौ चालीस प्लस पंद्रह, सोलह पे पावर जीरो, कांस्टेंट पे पावर जीरो का वैल्यू वन होता है तो दो सौ चालीस पंद्रह कितना हो गया दो सौ पचपन, ऑप्शन क्या हो जाएगा वन का ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टू है binary equivalent of octal number six seven, octal में है बाइनरी में पूछ रहा है कितना होगा, तो सेवन का बाइनरी तीन बिट में निकालिए तो ये हो जाएगा वन वन वन, और सिक्स का बाइनरी कितना हो जाएगा वन वन जीरो, तो आंसर क्या हो जाएगा one one zero one one one, one one zero one one one, option B हो जाएगा टू का। क्वेश्चन नंबर थ्री है which of the following represents minus sixteen, जो कि डेसिमल में है, in ones complement form. Minus sixteen को दिखाना है तो पहले सोलह का लिख लीजिए, प्लस सिक्सटीन का क्या हो जाएगा बाइनरी, तो इसका हो जाएगा वन, अ, जीरो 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 हो जाएगा। ये हो गया आठ का, ये हो गया सोलह का, ये सोलह का बाइनरी हो गया प्लस सोलह का बाइनरी हो गया। अब क्या करना है, इसका वंस कॉम्प्लीमेंट निकाल दीजिए। इसका वंस कॉम्प्लीमेंट कितना हो गया, वन को जीरो कर देंगे, जीरो को वन, तो वन को जीरो कीजिए तो ये zero one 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 one, ये आ गया वंस कॉम्प्लीमेंट में, ठीक है। तो ये माइनस सिक्सटीन को दिखाता है। अब यहाँ पे साइन बिट क्योंकि निगेटिव नंबर है तो साइन बिट क्या हो जाएगा, साइन बिट में वन हो जाएगा। निगेटिव नंबर के लिए वन हो जाता है, पॉजिटिव के लिए जीरो, तो निगेटिव है, माइनस सिक्सटीन को दिखा रहे हैं तो यहाँ पे साइन बिट हो जाएगा वन, तो क्या हो जाएगा answer one zero one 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 one, कौन सा हो जाएगा ऑप्शन थ्री का देखिए ए हो जाएगा one zero one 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 one, option A हो जाएगा थ्री का। क्वेश्चन नंबर फोर है which of the following is universal gate, कौन सा यूनिवर्सल गेट है, तो दो यूनिवर्सल गेट होता है नैंड और नॉर, तो नॉर गेट ऑप्शन में दिया हुआ है तो ऑप्शन ए हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर चलते हैं, क्या कह रहा है symbol of NAND gate, NAND gate का सिंबल कौन सा है, तो ऑप्शन डी हो जाएगा नैंड गेट का सिंबल। क्वेश्चन नंबर सिक्स है A and B are inputs of XNOR gate, its output is one if. कह रहा एक्सनॉर गेट का आउटपुट है तो एक्सनॉर गेट में क्या होता है जी, ए और बी दो इनपुट होता है तो आउटपुट क्या होता है, Y equal to A bar B bar plus A B, zero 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 one one zero one one, zero zero देते हैं तो वन मिलता है, वन जीरो देते हैं तो जीरो मिलता है, वन जीरो देते हैं तो जीरो मिलता है, वन वन देते हैं तो वन मिलता है। मतलब जब सेम इनपुट रहेगा तो आउटपुट वन मिलेगा, सेम इनपुट रहेगा तो आउटपुट वन मिलेगा। तो ऑप्शन से अगर जाइएगा तो ऑप्शन ए और सी दोनों सही है। जीरो जीरो रहेगा, A equal to zero, B equal to zero, फिर भी आउटपुट वन मिलेगा। और जब ए इक्वल टू वन और बी इक्वल टू वन रहेगा फिर भी आउटपुट वन मिलेगा, मतलब ऑप्शन डी हो जाएगा। Option D is right answer. Question number seven है, which of the following expression represent De Morgan's theorem. De Morgan's theorem कौन सा दिखाता है, तो ए प्लस बी का बार इक्वल टू क्या होता है, A bar into B bar, option seven का ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट है, which of the following expression is correct. कौन सा एक्सप्रेशन सही है, करा ए प्लस ए बार बी को हम लोग क्या लिख सकते हैं, तो ए प्लस ए बार और ए प्लस बी लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। और सेकेंड ऑप्शन थर्ड देखिए A plus A bar B है, तो इसको लिखेंगे तो फिर सेम चीज ए प्लस ए बार और ए प्लस बी लिखेंगे, और A plus A bar equal to one होता है तो one into one plus A plus B तो ए प्लस बी ही बचेगा। मतलब दोनों ऑप्शन सही है, ऑप्शन ए भी सही है और ऑप्शन सी भी सही है, तो आंसर हो जाएगा both A and C, option D is right answer. Question number nine है, minimum number of two input NAND gate required for realisation of half adder. Half adder बनाने में, हाफ एडर में क्या होता है, दो इनपुट दो आउटपुट होता है, आउटपुट में सम और कैरी होता है। तो सम के लिए कौन सा गेट यूज करते हैं, तो सम के लिए एक्स और गेट का यूज करता है, कैरी के लिए एंड गेट। तो यहाँ पे सम के लिए मतलब है, ठीक है, कितना नैंड गेट चाहिए, तो एक्स और गेट है सम में, एक्स और गेट बनाने के लिए कितना नैंड गेट चाहिए, तो चार नैंड गेट बनाइए चाहिए, ठीक है, चार नैंड गेट से हम लोग एक्स और गेट बनाते हैं। तो सम में है, एक्स और में सम होता है, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा। वैसे अगर दोनों का देखिएगा सम और कैरी दोनों का, तो फिर छः हो जाएगा, चार चाहिए सम के लिए और दो चाहिए कैरी के लिए। यहाँ कह रहा है minimum number of two input NAND gate required for realisation half adder, ठीक है, तब उस केस में छः हो जाएगा। सम के लिए चार, सम के लिए एक्स और गेट होता है, और एक्स और गेट बनाने के लिए कितना चाहिए, चार नैंड गेट चाहिए, चार नैंड गेट चाहिए। और कैरी के लिए होता है AND gate, A into B होता है, तो नैंड गेट की मदद से एंड गेट बनाने की, एंड गेट की, नैंड गेट की मदद से एंड गेट बनाने के लिए दो चाहिए, तो चार चाहिए सम, अ, सम के लिए और दो चाहिए कैरी के लिए, तो चार दो छः, तो ऑप्शन ऐसे में डी हो जाएगा, नाइन का डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन है, which of the following is sequential circuit. कौन सा सीक्वेंशियल सर्किट है, फ्लिप फ्लॉप सीक्वेंशियल सर्किट है, काउंटर भी सीक्वेंशियल सर्किट है, जिसमें मेमोरी होता है जो डाटा को स्टोर करता है, तो बोथ ए एंड बी हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा टेन का। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, Which of the following statement is correct for multiplexer. Multiplexer में क्या होता है, मेनी इनपुट होता है, वन आउटपुट होता है। मल्टीप्लेक्सर में मेनी इनपुट होता है, वन आउटपुट होता है। ये फोर इज टू वन मक्स है, तो ऑप्शन ए हो जाएगा, इलेवन का ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, in which of the following device select line is not required. Select line किसमें जरूरी नहीं पड़ता है, तो डिकोडर में जरूरी नहीं पड़ता है, मल्टीप्लेक्सर और डी मल्टीप्लेक्सर में जरूरी पड़ता है, डिकोडर में नहीं पड़ता है, तो ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, which of the following is random access memory. RAM मतलब रैम का फुल फॉर्म में होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी, तो ये हो जाएगा ऑप्शन ए। रो, रोम तो होता है रीड ओनली मेमोरी, तो रैंडम एक्सेस मेमोरी रैम होता है, ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, which of the following is volatile memory. तो रैम जो है वोलाटाइल मेमोरी होता है, रोम जो है नॉन वोलाटाइल मेमोरी होता है। रैम दो टाइप का होता है, डायनेमिक रैम और स्टैटिक रैम, ठीक है। तो रैम जो है वोलाटाइल होता है, तो डी रैम और एस रैम ये दोनों भी वोलाटाइल होगा, तो ए और बी दोनों सही है, तो आंसर इसका क्या हो जाएगा, both A and B, option D हो जाएगा फोर्टीन का। फिफ्टीन देखिए, which of the following is part of dual slope analogue to digital converter. Dual slope analogue to digital converter में क्या क्या होता है, इंटीग्रेटर और कंपैरेटर दोनों होता है, ऑप्शन सी हो जाएगा, both A and B. Question number sixteen है, which of the following memory is use ultraviolet light to erase store data. Store data को इरेज करने के लिए अल्ट्रावायलेट लाइट जो है कौन यूज करता है, तो ईपी रोम करता है, erasable programmable read only memory, option B हो जाएगा सिक्सटीन का बी। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, race around condition is related to J K flip flop से होता है। जब जे इजक्वल टू वन और के इजक्वल टू वन होता है तो रेस अराउंड कंडीशन उत्पन्न होता है, तो ये जे के फ्लिप फ्लॉप से रिलेटेड है, ऑप्शन बी हो जाएगा सेवनटीन का। क्वेश्चन नंबर एटीन है, which of the following statement is correct for D type flip flop. It is use as a delay device, सही है। It is use to store one bit of binary information, दोनों सही है, both A and B, option C हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, dash is a graph of flip flop that can be use to store a binary, that is a graph नहीं होगा, ग्रुप ऑफ फ्लिप फ्लॉप होगा। Dash is a group of flip flop that can be use to store a binary flop, तो शिफ्ट रजिस्टर जो है ग्रुप ऑफ फ्लिप फ्लॉप होता है, ठीक है ना, ऑप्शन डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, number of flip flop required for mode eight counter is, two पर पावर एन चाहिए, यहाँ मोड एट है तो टू पर power N is equal to कितना हो गया आठ, तो टू पर power N is equal to इसको लिख सकते हैं टू पर पावर तीन, मतलब एन इज इक्वल टू थ्री। ये एन क्या है, नंबर ऑफ फ्लिप फ्लॉप है, तो थ्री फ्लिप फ्लॉप चाहिए मोड एट काउंटर के लिए, ऑप्शन ए हो जाएगा ट्वेंटी का। ग्रुप बी का क्वेश्चन नंबर टू में पूछा है, what do you mean by De Morgan's theorem से आप क्या समझते हैं, तो ए प्लस बी का कंप्लीमेंट इज इक्वल टू होता है A bar into B bar, और ए इंटू बी के बार इज इक्वल टू होता है A bar plus B bar. ये दो जो है डी मॉर्गन्स थ्योरम होता है, इसको बताना था।
इसी के और में पूछा है realise XOR gate using only NAND gate. NAND gate की मदद से एक्सऑर गेट बनाना है, तो चार नैंड गेट लगता है एक्सऑर गेट बनाने के लिए और उसको बनाना है। क्वेश्चन नंबर थ्री में पूछा है explain don't care condition in Karnaugh map with suitable example. Don't care condition को जो है, जो के मैप में होता है, एक एग्जांपल लेकर के के मैप को रिड्यूस करने के लिए, रिडक्शन के लिए हम लोग don't care का यूज करते हैं, तो वो बताना है। या इसी के और में पूछा है subtract 18 from 39 using 8 bit two S complement arithmetic, add minus twenty five to eighteen using 8 bit ones complement method. ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर में है realise half subtractor circuit using NOR gate. NOR gate की मदद से हाफ सबट्रैक्टर को बनाना है। ठीक है, इसी के और में है तो write the difference between multiplexer and demultiplexer. Multiplexer और डीमल्टीप्लेक्सर के बीच में डिफरेंस लिखना है। मल्टीप्लेक्सर को हम लोग डेटा सिलेक्टर बोलते हैं, डीमल्टीप्लेक्सर को डाटा डिस्ट्रीब्यूटर बोलते हैं। मल्टीप्लेक्सर में क्या होता है, मेनी इनपुट होता है, वन आउटपुट होता है। डीमल्टीप्लेक्सर में क्या होता है, वन इनपुट होता है, मेनी आउटपुट होता है। ठीक है ना, इसको हम लोग मल्टीप्लेक्सर को पैरेलल टू सीरियल कन्वर्टर बोलते हैं, डीमल्टीप्लेक्सर को सीरियल टू पैरेलल कन्वर्टर बोलते हैं। तो इस तरह से डिफरेंस लिख देना है। मल्टीप्लेक्सर में जैसे eight is to one mux होगा, डीमल्टीप्लेक्सर में one is to eight mux होगा, या फिर four is to one mux होगा, तो ये हो जाएगा one is to four demux, one is to eight demux. इसको मक्स बोलते हैं शॉर्ट में मल्टीप्लेक्सर को, और डीमल्टीप्लेक्सर को शॉर्ट में डीमक्स बोलते हैं। ठीक है, दोनों कॉम्बिनेशनल लॉजिक सर्किट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number five, what is flash memory, क्या है बताना है, और राइट इट्स एप्लीकेशन, और उसका एप्लीकेशन को लिखना है। इसी के और में पूछा है draw and explain logic diagram of serial in parallel out shift register. Serial in parallel out shift register, सीपो के बारे में जो है लिखना है डायग्राम बना करके। क्वेश्चन सिक्स है write characteristics of dynamic RAM. Dynamic RAM दो तरह का रैम होता है, स्टैटिक और डायनेमिक रैम, तो डायनेमिक रैम का कैरेक्टरिस्टिक्स लिखना है। ठीक है, इसी के और में पूछा है what is synchronous counter, write advantages of a synchronous counter. Synchronous counter क्या होता है और उसका एडवांटेज लिखना है। ग्रुप सी का क्वेश्चन नंबर सेवन है जो कि छह नंबर में पूछा जाता है, prove that A B plus A B bar equal to A, A plus B bar और A bar plus B equal to A B bar plus A bar B पे कॉम्प्लीमेंट, इसको जो है प्रूव करना है। ठीक है, इसी के और में पूछा है express the Boolean function F is equal to A bar plus B C in the SOP form, sum of product form में जो है इसको एक्सप्रेस करना है। क्वेश्चन नंबर एट है simplify the Boolean function F of A B C D equal to pi of इतना इंटू इतना दिया हुआ है, पॉस फॉर्म में दिया हुआ है, के मैप का जो है यूज करके इसको बनाना है।
इसी के और में पूछा है draw logic diagram of three is to eight line decoder and write its truth table. Three is to eight line decoder का डायग्राम बनाना है और उसका ट्रूथ टेबल को लिखना है। क्वेश्चन नंबर नाइन में पूछा है realise Boolean function F is equal to A X और बी एक्स और सी को जो है बुलियन फंक्शन की मदद से जो है using two input NAND gate, two input NAND gate का यूज करके इसको रियलाइज करना है। इसी के और में पूछा है draw logic diagram of one is to eight demultiplexer and write its truth table. One is to eight demultiplexer का जो है डायग्राम ड्रॉ करना है और इसके ट्रूथ टेबल को लिखना है। क्वेश्चन नंबर टेन है explain working principle of master slave flip flop. Master slave flip flop जिसकी मदद से रेस राउंड कंडीशन खत्म किया जाता है उसका वर्किंग प्रिंसिपल को लिखना है। इसी के और में पूछा है design a mode seven asynchronous counter using JK flip flop. Mode seven asynchronous counter को डिजाइन करना है जेके फ्लिप फ्लॉप की मदद से। क्वेश्चन नंबर इलेवन है explain working principle of three bit parallel comparator analogue to digital converter. Three bit parallel comparator का जो है वर्किंग प्रिंसिपल को लिखना है। इसी के और में पूछा है write short notes on any two of following, double E P ROM, encoder, Johnson counter. ये तीन में से कोई दो पे जो है राइट शॉर्ट नोट्स लिखना है। तो ये देख सकते हैं क्वेश्चन पेपर DIGITAL ELECTRONICSQuestion का है जो एग्जाम 12 अप्रैल 2023 को कंडक्ट करवाया गया है state board of technical education Bihar के द्वारा। ये diploma in electronics engineering third semester का क्वेश्चन पेपर है। देख सकते हैं डिफरेंट सारा क्वेश्चन जो पूछा गया है। Thank you for watching this video. Thank you so much.